ऑडियो फ्रीक्वेंसी ये क्या होता है? फ्रीक्वेंसीज के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ और जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा मैं उधर ऊपर एक लिंक डाल दूंगा, आप जाके क्लिक कर से देख सकते हो और वापस ये वीडियो पे आके इसके बारे में इसका एक चीट शीट है जिसमें हम लोग डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स का हम ऑडियो फ्रीक्वेंसी समझ सकते हैं, जो हमारे मिक्सिंग के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो जो लोगों को नहीं मालूम ये शीट कैसे पढ़ते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने कल यूट्यूब कम्युनिटी में ये एक Frequency chart पोस्ट किया था, उसमें बहुत लोगों ने आ, मुझे पूछा कि सर हमें बता दीजिए कि ये शीट कैसे हम लोग पढ़ सकते हैं। तो बहुत लोगों ने पूछा can we get explanation of this. शायद बहुत लोगों को मालूम रहेगा और बहुत लोगों को मालूम नहीं है कि ये क्या चीज़ है। तो मुझे ये शीट मिला था एक्चुअली स्वीट वाटर डॉट कॉम में, जहाँ पे बेसिकली ये लोग uh, बहुत सारे जो इलेक्ट्रॉनिक और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स जो है बेचते रहते हैं। तो वो वेबसाइट में मुझे ये मिला था। तो मैंने सोचा कि आज मैं आप लोगों को ये जो शीट है इसके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूं और ये थोड़ा आपको हेल्प करेगा अंडरस्टैंड करने के लिए, आपका मिक्सिंग जो है मिक्सिंग के लिए थोड़ा हेल्प करेगा आपको। और अगर आप चाहिए तो इस वेबसाइट में जाके आप इधर से ये पीडीएफ फाइल जो है डाउनलोड भी कर सकते हो और आप अपने साथ रख भी सकते हो। तो जब भी आप मिक्सिंग कर रहे हो तो आपको ये थोड़ा हेल्प करेगा। ठीक है दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ इसको हम लोग कैसे रीड करते हैं। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे लोग भी सीख सके। और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना मत भूलिएगा, नहीं तो जब तक आप लोग वो बेल नोटिफिकेशन आइकन नहीं दबाएंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा मेरा नेक्स्ट वीडियो कब आ रहा है। अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो जो भी मैं काम कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो एक छोटा डोनेशन देके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। नीचे एक मेंबरशिप का जो है ज्वाइन का बटन है, वो ज्वाइन करने के बाद। तो हाँ दोस्तों, ये जो म्यूजिकल जो चार्ट है मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। इसमें आप देख सकते हो सबसे पहले लेफ्ट में पूरा जो है इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में दिया हुआ है, नाम जो भी इंस्ट्रूमेंट्स है, और नीचे आप देख सकते हो ये ग्राफ है। नीचे आप देख सकते हो कि इधर फ्रीक्वेंसी का रेंज दिया हुआ है, जैसे कि एच जेड माने तो हर्ट्स हो गया, फ्रीक्वेंसी का जो रेंज है हर्ट्स तीस से लेके जहां एक हज़ार होता है उसको किलो बोलते हैं हम लोग, तो किलो हर्ट्स हो गया। तो एक हज़ार के बाद एक किलो हर्ट्स, दो किलो हर्ट्स और ये बीस किलो हर्ट्स तक है। चलिए मैं पहले आपको इसके बारे में एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। ये हमारा जो है इक्वलाइजर को रिप्रेजेंट करता है। आप कोई भी प्रोग्राम ले लीजिए, digital audio workstation, studio one five या FL Studio या एबल्टन, कोई भी प्रोग्राम लेंगे आपको एक इक्वलाइजर ज़रूर मिलेगा। और इस इक्वलाइजर में आप सबसे नीचे देख सकते हो हमेशा वो फ्रीक्वेंसी रेंज देता है, जैसे कि इसमें है। और इधर जो लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो ये है डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो है, और ये फ्रीक्वेंसी रेंज का एक डिवीजन किया हुआ इन्होंने जो है सब Low frequency, mid range, high mid range और हाई फ्रीक्वेंसी। तो ये पांच डिफरेंट फ्रीक्वेंसी रेंज को इन्होंने डिवाइड किया हुआ है ताकि हमारे लिए इजी हो अंडरस्टैंड करना। दूसरा जो चीज़ है, एक और Frequency Chart है जिसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ। Frequency Chart कहीं पे भी आप लिख देंगे तो आपको गूगल में आप इमेजेस में जा सकते हो। मेरा जो फेवरेट चार्ट है यह है। तो इनमें से सबसे मेरा फेवरेट जो, अ, Frequency Chart है, बहुत सारे वेरिएशंस मिलेंगे आपको। ये देखिए, ये भी है, तो ये देख लेते हैं हम लोग। ये मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है देखने में, तो हम लोग इधर चलते हैं और इसको थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ मैं, अगर बड़ा हो सकता है तो। ये रहा। अब इधर आप देख सकते हो, नीचे मैं जाऊंगा इसको, ये देखिए 20 हर्ट्ज से लेके चालीस हर्ट्ज तक इधर लिखा हुआ है सब बेस फ्रीक्वेंसी है, और उसके बाद बेस बैंड है 40 से 160 फ्रीक्वेंसी तक। तो इसमें क्या बोल रहे हैं ये लोग, more felt than heard, requires an enormous amount of energy. इसमें सब बेस में हमें ज़्यादा सुनाई नहीं देता, लेकिन हमें फील होता है कि हाँ उधर बेस है, क्योंकि वाइब्रेशंस होता है, कंपन होता है। तो ये कंपन के कारण हमें ये सब बेस ज़्यादा हमें फील होता है, ठीक है। और इधर बेस बैंड है जहाँ पे हमारा kick bass can be get cluttered and woofy sounding, that is where the thumb comes. मतलब हमारा किक और बेस लाइन जो है ज़्यादातर पचप, ये जो आप इन्होंने दिया हुआ है 55 और 110 हर्ट्ज या 40 और 160 हर्ट्ज के बीच में ही आता है। अगर मैं इधर आके आपको लेके चलूँगा, चलो पहले मैं ये पूरा बता, फिर अपर बैंड है, फिर low mid, mid range, upper mid range और हाई फ्रीक्वेंसी और अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी। तो इधर जो दिया हुआ है देखिए 21 से लेके 22 तक, 22 किलो हर्ट्ज तक हमको दिया हुआ है, 20 हर्ट्ज से शुरू हो रहा है और उसके बाद ये पूरा रेंज हमको दिया हुआ है। अभी हम लोग रीड कैसे करेंगे, अभी देखिए vocal fullness, boominess, vocal male और वोकल फीमेल। अभी वोकल मेल जो है ये शुरू होता है ऑलमोस्ट इधर देखिए 80 या 70 या 120 हर्ट्ज, ये देखिए 120 हर्ट्ज लिया हुआ है, बूमिनेस 200 टू 240 हर्ट्ज। तो ये जो है नॉर्मली ये एवरेज बता रहा है, मतलब हर आदमी का जो है वोकल रेंज अलग रहेगा। तो ये एक एवरेज बता रहा है कि 120 हर्ट्ज तक, 120 हर्ट्ज से शुरू होता है वोकल मेल का। और फीमेल का आप देख सकते हो, अगर ये चार्ट का लाइन लूंगा मैं, ये कहाँ जा रहा है, ये है 220। तो 200 हर्ट्ज के बाद फीमेल का जो है वोकल फ्रीक्वेंसी शुरू होता है।
ठीक है। और ये है फ्लूट का, और फ्लूट का अगर मैं लाइन पे जाऊंगा नीचे तो वो फ्लूट का ज़्यादातर शुरू होता है। ये मिडिल सी मतलब हमारे कीबोर्ड का जो है मिडिल सी फ्रीक्वेंसी रेंज होता है, तो ये शुरू हो रहा है ऑलमोस्ट 220 240 हर्ट्ज पे। ये देखिए फ्लूट। और सेम यह है क्लैरिनेट, और एक दूसरा इंस्ट्रूमेंट है। ये सब अलग फ्रीक्वेंसी रेंज से शुरू होता है। हॉन्क, ये देखिए, ट्रम्पेट, ट्रोम्बोन, ये विंड इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, ये वोकल हो गया, ये सैक्सोफोन का हो गया, और स्ट्रिंग्स का देखिए, और ये ड्रम्स का। तो इस फ्रीक्वेंसी रेंज में हम लोग क्या सीख सकते हैं? तो ये फ्रीक्वेंसी रेंज में हम ये सीख रहे हैं कि हम अभी फॉर एग्जांपल ये किक ड्रम का जो पंच है ये शुरू हो रहा है ऑलमोस्ट 40 हर्ट्ज पे। ये देखिए, देखा आपने, 40 हर्ट्ज पे। तो 40 हर्ट्ज से पहले इसका कुछ भी नहीं है, वो हो गया हमारा मड। तो उसको क्लियर करना पड़ता है। वो क्लियर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको हाई पास करते हैं। तो आप लोग को याद होगा कि मैंने बताया था इक्वलाइजर में हाई पास हम क्यों करते हैं। सेम लाइक दैट अगर हम स्नैर ड्रम ले रहे हैं तो अगर स्नैर ड्रम इधर से शुरू हो रहा है तो ये देखिए ये शुरू हो रहा है ऑलमोस्ट 105 या 110 हर्ट्ज से, तो उसको इधर से भी हम हाई पास करेंगे। अकूस्टिक गिटार, ये है ब्लूम बॉडी प्रेजेंस। जहां पे हम लोग प्रेजेंस बोलते हैं वो हाई फ्रीक्वेंसीज में ज्यादातर होता है, समझ गया। तो आपको इसमें से कौन सा रेंज चाहिए फ्रीक्वेंसीज, आप वो हाई पास करके आप ले सकते हो। अगर मेरे को ब्लूम से शुरू होना है, मतलब जहां से उसका बेस शुरू होता है, तो मैं इधर तक हाई पास करूंगा। तो ये जो बेसिकली Frequency Chart में हमें दिखा रहा है कि सब इंस्ट्रूमेंट का, डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट का फ्रीक्वेंसी कहाँ से शुरू होता है और उसमें कौन कौन से रेंज में हमको फ्रीक्वेंसी मिलता है। जैसे ये वाला अब देख सकते हो, ड्रम्स का फैटनेस इधर से शुरू होता है, क्रिस्पीनेस 5 और 6000 किलो हर्ट्ज पे है इसका, फुलनेस 120 टू 24 और अटैक जो है 5 किलो हर्ट्ज पे है। तो ये डिफरेंट फ्रीक्वेंसी रेंजेस का जो है, डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स का हम लोग ये Frequency Chart देख के मिक्सिंग में हम लोग को थोड़ा हेल्प कर सकता है। सेम चीज़ यही चीज़ में भी यही दिखा रहा है कि हमें ये सब बेस फ्रीक्वेंसीज, जो सब बेस फ्रीक्वेंसी चाहिए, जो इंस्ट्रूमेंट प्रोजेक्ट करता हो, जैसे ये हो गया स्ट्रिंग्स में इधर और, अ, ड्रम्स में जो होता है वो उतना रखे, बाकी चीज़ को हाई पास करें। सेम एक और Frequency Chart है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये मेरा, जैसे मैंने आपको बताया था, ये मेरा सबसे फेवरेट है ये। इसमें भी आप देख सकते हो मेल का जो फ्रीक्वेंसी है 100 हर्ट्ज में शुरू होता है इधर, फीमेल का जो है 200 में, 210। किक का देख लीजिए, और ये फ्रीक्वेंसी में देख लीजिए सब बेस मतलब इसमें chest, thump, rumble, AC ground, मतलब इसमें जो है इलेक्ट्रिकल जो साउंड होता है हमारा या हार्ट बीट हो गया, ये सब अपना इस रेंज फ्रीक्वेंसी में रहता है, जो हमें सुनाई नहीं देता लेकिन वो उधर है। तो उसको निकालने के लिए हम लोग हाई पास करते हैं, जो मैंने आपको बताया था क्या, ये वाला, ये देखा, इसको हाई पास बोलते हैं हम लोग। तो अगर उस फ्रीक्वेंसी रेंज में कोई इंस्ट्रूमेंट खेल रहा हो, जैसे ये वाला हो गया हार्प, जो पाइप ऑर्गन जो इधर से है बड़ा वाला, उसका जो स्ट्रिंग्स है या कुछ भी विंड इंस्ट्रूमेंट हो गया या किक हो गया, तो वो उसको ओवर कवर कर लेगा, तो इसलिए हम लोग को टेंशन है। लेकिन ये सब इंस्ट्रूमेंट जहाँ पे है, जैसे फ्लूट हो गया, देखिए इधर ये मिडिल सी से शुरू हो रहा है और ये है हमारा 240 हर्ट्ज पे। अलग अलग इंस्ट्रूमेंट का अपना अपना फ्रीक्वेंसी रेंज है और हम उसको उसका जगह पे ही रखना पड़ता है हमको, ताकि हमारा जो मिक्स जब हम करते हैं तो वो एक क्लैरिटी हमको मिल जाए। और उसको ज़्यादा कट करेगा वो आपके ऊपर है, आपको कैसे आपका मिक्स चाहिए उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको दिखाया, Frequency chart रीड करना बहुत मुश्किल नहीं है। जो लेफ्ट में आपको दिख रहा है वो है इंस्ट्रूमेंट्स, और वो इंस्ट्रूमेंट्स का जो राइट में आपको दिख रहा है वो है फ्रीक्वेंसी कहाँ से शुरू होता है। हर इंस्ट्रूमेंट का अपने एक स्टार्टिंग पॉइंट रहता है फ्रीक्वेंसी का। कंपन क्या होता है? वाइब्रेशन। वाइब्रेशन से हमारा नोट्स आता है, म्यूजिक आता है। तो वो वाइब्रेशन कहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है, वो स्टार्टिंग पॉइंट का रेंज बता रहा है। ये चार्ट में जो दिखाया आप लोग डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर दिखाया गया कि हर इंस्ट्रूमेंट का अपना फ्रीक्वेंसी रेंज रहता है और वो रेंज को हम लोग को रेस्पेक्ट देना पड़ता है। और अगर ये Frequency chart के हिसाब से अगर आप production कर रहे हो, Music Production कर रहे हो, आप ये इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ कर रहे हो, तो उसके हिसाब से आपको कितना हाई पास करना चाहिए और कितना कौन सा आवाज़ आपको चाहिए, उसका हाई मिड एंड लो में कैसा फ्रीक्वेंसीज आपको चाहिए। अगर जो नहीं चाहिए आप अपना इक्वलाइज़र यूज़ करके आप निकाल सकते हो और उसको ट्वीक भी कर सकते हो। और इस पर आप प्रैक्टिस कीजिए। डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स आप रिकॉर्ड जब करते हो, लाइव इंस्ट्रूमेंट्स भी आप जब रिकॉर्ड करते हो, ये चार्ट हाथ में रखिए तो आपको बहुत हेल्प देगा। आपको अगर मालूम नहीं है इनका रेंज क्या है, इक्वलाइज़र डाल दीजिए और इक्वलाइज़र में आपको पता चल जाएगा कि आपका फ्रीक्वेंसी रेंज कहाँ से शुरू हो रहा है। और ये अगर पता करना है तो आपको डेफिनेटली ग्राफिक इक्वलाइज़र चाहिए होगा, जहाँ पे आप देख सकते हो और समझ सकते हो कि मेरा फ्रीक्वेंसी रेंज इस फ्रीक्वेंसी से शुरू हो रहा है। टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ चुका है, तो उसके कारण अभी हम लोग ग्राफिक इक्वलाइज़र जब यूज़ करते हैं तो हमको बहुत हेल्पफुल होता है वो। अगर आपके पास ग्राफिक इक्वलाइज़र नहीं है, ये चार्ट आप रख सकते हो और ये चार्ट बहुत हेल्पफुल रहेगा आपको। तो ठीक है दोस्तों, होपफुली ये वीडियो जो है आप लोगों को पसंद आया रहेगा। और जिन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था ये चार्ट के बारे में, मैं आप लोग को जो है इसका भी लिंक नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो ये चार्ट। और दूसरा भी बहुत सारे चार्ट्स हैं, वो भी देख के परख के आप सीख सकते हो और वो आप ट्राई भी कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट्स में। और देखिए फ्रीक्वेंसी रेंज के ऊपर आपका मिक्सिंग कितना अच्छा होगा। ठीक है दोस्तों, अभी मैं चलता हूँ, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। धन्यवाद।